बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे सेंटेंस टाइप्स, सेंटेंस की टाइप्स और उनका स्ट्रक्चर। तो जी टाइप्स के अंदर आ, सबसे पहले टाइप्स कौन कौन से आज पढ़ेंगे हम, उनमें बेटा सबसे पहले सिंपल सेंटेंसेस, फिर कंपाउंड सेंटेंसेस, कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस और कंपाउंड कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस। ये चारों किस्में, चार काइंड्स जो हैं सेंटेंस की, वो आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले देखिए जी, basic element for every sentence, यानी कि जो भी जुमला हो, ये जो हमारा सब्जेक्ट है और प्रेडिकेट है, ये दोनों का लाजमी जुज्व होती हैं, यानी कि ये दो चीज़ों के बिना सेंटेंस जो है ये एग्जिस्ट नहीं करता। या फिर सबसे बेसिक जो हम स्ट्रक्चर देखें सेंटेंस का तो वो इस तरह से होता है, यानी कि एक सब्जेक्ट और ये प्रेडिकेट, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। अब देखिए जी, सब्जेक्ट सेंटेंस है मैरी प्लेज टेनिस, कि मैरी टेनिस खेलती है। अब मैरी क्या है? सब्जेक्ट है, ठीक है जी, और प्लेज टेनिस क्या है? ये प्रेडिकेट है। अगर मैं दोबारा से रिकॉल करवा दूं आप लोगों को, तो हमने ये कहा था कि जब हम जुमला बनाते हैं देयर आर टू स्टेप्स। सबसे पहले वी नेम समथिंग, फिर से समथिंग अबाउट दैट्स नाउन। तो देखिए सबसे पहले क्या किया हमने, नाम लिया मैरी और उसके बारे में बताया कि प्लेज टेनिस। तो वो जो नाम होता है जिसके बारे में हम बात करते हैं वो सब्जेक्ट होता है, और वो जो उसके बारे में बात की जा रही होती है वो प्रेडिकेट उसे बोलते हैं। अब जी आते हैं हम अपने अगली टाइप्स के ऊपर। तो simple sentence, a simple sentence has one subject and one predicate. Basic structure, जो सिंपल सेंटेंस है एक सब्जेक्ट होता है और एक ही प्रेडिकेट होता है। अब ये देखिए, observe how a simple sentence is constructed. ये देखिए जुमला है we went to San Juan yesterday. अगर हम इसका देखें, आ, इसका एनालिसिस करें तो देखिए we went to San Juan, we क्या हुआ, मैंने अभी कहा कि हम क्या करते हैं बेटा, किसी का नाम लेते हैं वी, ठीक है, और उसके बारे में बात की went to San Juan name, और उसके बारे में जब बात की तो बेटा वी, अगर हम पार्ट ऑफ स्पीच के हवाले से देखें तो वी है प्रोनाउन, वेंट जो है ये वर्ब है, टू सैन जुआन ये फ्रेज है, प्रपोजिशनल फ्रेज है। लेकिन अगर ओवरऑल स्ट्रक्चर देखें तो वी जो है ये सब्जेक्ट है और ये जो वेंट टू सेंट जॉन है ये कंप्लीट प्रेडिकेट है। ठीक है जी? अब सिंपल सब्जेक्ट जो लिखा है मैंने तो सिंपल सब्जेक्ट से मुराद ये होती है कि सब्जेक्ट कॉम्प्लेक्स भी हो सकते हैं। यानी कि जो एक ये आगे चल के अभी नेक्स्ट स्लाइड में हम देखते हैं, यहाँ पे वही सिंपल है। लेकिन अगर हम यहाँ चलें सॉरी ये अगर आप इसका आ, फिर से दोबारा से वही एनालिसिस देखें तो ये वन सब्जेक्ट है। अगर वन सब्जेक्ट हो तो इसे हम सिंपल सब्जेक्ट बोलते हैं। आगे प्लेज टेनिस इसके अंदर वन प्रेडिकेट है और ये सिंपल प्रेडिकेट है, ठीक है? ये कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट और कॉम्प्लेक्स प्रेडिकेट भी हो सकते हैं, यानी कि एक से ज़्यादा सब्जेक्ट और एक से ज़्यादा प्रेडिकेट भी हो सकते हैं। कैसे हो सकते हैं? ये देखिए, टॉम एंड मैरी। अब ये टॉम एंड मैरी दो सब्जेक्ट हुए, दो लोगों का ज़िक्र है तो इसे सब्जेक्ट तो सॉरी एक ही है, इसे हम कंपाउंड सब्जेक्ट बोलते हैं। और प्लेज टेनिस ये सिंपल है। और इसी तरह अगर ये इस तरह से हो जाए कि टॉम एंड मैरी ये कंपाउंड सब्जेक्ट हो गया, प्लेज टेनिस एंड स्विम ये कंपाउंड प्रेडिकेट हो गया। ठीक है जी, यानी कि टॉम एंड मैरी ये कंपाउंड हो गया दो से, और ये भी plays tennis and swim, tennis अलहदा से स्विम अलहदा से, तो ये कंपाउंड प्रेडिकेट हो गया। अच्छा जी, ये देखिए simple sentences with compound subject, यानी कि ऐसा भी हो सकता है कि सब्जेक्ट कंपाउंड हो प्रेडिकेट सिंपल हो, और ऐसा भी हो सकता है कि दोनों सिंपल हो या दोनों कंपाउंड हो। तो हम सेंटेंसेस देख लेते हैं, क्लियर हो जाएगा। Tom and Mary play tennis, ये देखिए टॉम एंड मैरी ये हमारा सब्जेक्ट है, और टॉम ये देखिए और मैरी ये दो जगहों का जिक्र है, तो ये कंपाउंड हो गया हमारा सब्जेक्ट। और प्ले टेनिस ये यहाँ पर सिंपल प्रेडिकेट है, यानी कि ये स्ट्रक्चर भी हो सकता है, सब्जेक्ट कंपाउंड हो सकता है और प्रेडिकेट सिंपल हो सकता है। अब simple sentence with compound subject and compound predicate. अब देखिए यहाँ पे Tom and Mary, Tom and Mary ये अब फिर पीछे सेंटेंस की तरह टॉम एंड मैरी ये हुआ हमारा कंपाउंड सब्जेक्ट। और अगर ये देखें प्ले टेनिस एंड स्विम, तो अब ये बेटा हमारा प्रेडिकेट भी कंपाउंड होगा। ठीक है, तो आ, अभी हमने ये दो स्लाइड्स में ये देखा कि ऐसा भी हो सकता है कि सब्जेक्ट कंपाउंड हो प्रेडिकेट सिंपल हो। और ऐसा भी हो सकता है कि सब्जेक्ट भी कंपाउंड हो और प्रेडिकेट भी कंपाउंड हो। सो जी, ये था हमारा सिंपल सेंटेंस। इसके बाद हम देखते हैं कंपाउंड सेंटेंस क्या होते हैं। Compound sentences, a compound sentence has more than one part that can stand alone. यानी कि ऐसा सेंटेंस जिसके अंदर एक से ज्यादा इंडिपेंडेंट क्लॉज हों। अब बेटा दूसरी पॉइंट देखिएगा कि independent clauses are connected by coordinating conjunctions, conjunctive adverbs और सेमीकोलन्स। यानी कि कंपाउंड सेंटेंस जो है वो ऐसे सेंटेंस होंगे जिनके अंदर एक से ज्यादा इंडिपेंडेंट क्लॉजेज मौजूद हों और ये जो इंडिपेंडेंट क्लॉजेज होंगी ये आपस में कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से, कंजक्टिव एडवर्ब से और सेमीकोलन से जुड़ी होंगी। अब ये कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, कंजक्टिव एडवर्ब और सेमीकोलन क्या होते हैं अभी आ, मैं आपको बताता हूँ। अब पहले सेंटेंस देखिए, we went to Saint John and most of us danced all night, ये सेंटेंस है। और अगर आप इसका अब हम देखें, एनालिसिस करें तो दो हिस्से कर लेते हैं। We went to Saint John and most of us danced all night. तो बेटा we went to Saint John ये अलहदा से एक क्लॉज है। We subject और went to Saint John predicate, ठीक है जी। और कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन जो हमने पीछे पढ़ा था, एंड जो है ये कंजंक्शन है और इसकी टाइप है कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन। तो बेटा most of us danced all night ये भी सब्जेक्ट वर्ब और हमारे पास फ्रेज है, तो ये भी हमारे पास इंडिपेंडेंट क्लॉज है। तो यानी कि ये दोनों क्लॉजेज को आपस में जोड़ा है एंड ने, ठीक हो गया जी। तो ये कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन यानी कि कंपाउंड सेंटेंस क्या होगा, दो क्लॉजेज यानी कि एक से ज़्यादा क्लॉजेज होंगी और आपस में वो जुड़ी होगी कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन से या कंजक्टिव एडवर्ब से, वो हम आगे देख के देखते हैं। तो ये पहला हमारा आ, हो गया। उसके बाद ये देखिए कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन किस तरह से होगा, यूज कैसे करना है कंपाउंड सेंटेंस में, सब्जेक्ट प्रेडिकेट फिर एंड या कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन फिर सब्जेक्ट और प्रेडिकेट। यानी कि जुमला इस तरह से होगा, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट पहले, फिर उसके बाद आप उसके अंदर एंड यूज करेंगे और एंड के बाद फिर दोबारा से सब्जेक्ट और प्रेडिकेट होगा, ठीक है जी। उसके बाद अब देखिए compound sentence, Tom swims and Mary plays tennis. Tom swims, Tom subject, swims predicate. अब ये देखिए ये बीच में कंजंक्शन आ गई और मैरी सब्जेक्ट और प्लेज टेनिस जो है ये आ गया आपका प्रेडिकेट। सो, जो कंपाउंड सेंटेंस है उनका स्ट्रक्चर इस तरह से होगा कि सब्जेक्ट और प्रेडिकेट पहले, फिर कंजंक्शन और फिर दोबारा से सब्जेक्ट और प्रेडिकेट। अब बेटा कंपाउंड सेंटेंसेस कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, ये कंजंक्शन कौन कौन सी हो सकती हैं? ये बच्चों फॉर हो सकता है, एंड हो सकता है, नॉर हो सकता है, बट हो सकता है, और हो सकता है, येट हो सकता है, या फिर सो भी हो सकता है। तो ये सारी की सारी कंजंक्शंस हो सकती हैं, for, and, nor, but, or, yet और सो। उसके बाद ये देखिए sentence coordinating conjunctions, Tom swims and Mary plays tennis. अभी जैसे पीछे हमने ये देखा तो बेटा ये अगर इस तरह से सेंटेंस की हम करें, ये क्या हुआ? टॉम सब्जेक्ट और स्विम्स प्रेडिकेट, और ये यहाँ पर कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है और ये कोमा भी अहमियत का हामिल है। अभी हम बात करते हैं ये कोमा क्यों है। अब बेटा यहाँ पे देखिए कि मैरी सब्जेक्ट है और प्लेज टेनिस जो है बच्चों ये यहाँ पर फिर।